नमस्कार साथियों, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। मैं दिलीप सेन आप सभी का informative classes में हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे PTET upward movement result को लेकर के कि PTET upward movement result है वो आपका जारी हुआ है या नहीं हुआ है, क्योंकि बहुत से यूट्यूब चैनल वाले ये बता रहे हैं कि आपका अलॉटमेंट है वो हो चुका है, अपवर्ड मूवमेंट का जो रिजल्ट था वो जारी हो चुका है, लेकिन अभी तक मैं आपको यहाँ पर साइट पे ले जा करके दिखाऊंगा कि आपका अलॉटमेंट रिजल्ट जारी हुआ है या नहीं हुआ है। अगर हो गया तो आपकी लिस्ट जो आपका कॉलेज वो चेंज हुआ है या नहीं हुआ है, ये भी मैं आपको बताने वाला हूँ। अगर आपने अलॉटमेंट निकल निकाल लिया है और अगर आपकी कॉलेज चेंज हो गई है तो आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं कि हमारी कॉलेज चेंज हो गई है और इस जिले से इस जिले में हमको कॉलेज मिली है। साथियों चलिए अब हम चलते हैं, इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और आपको यहाँ पर गूगल पे ले जा करके पीटीटी की साइट ओपन करके मैं यहाँ पर दिखाने वाला हूँ। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले हम गूगल को ओपन कर लेते हैं और पीटीटी की साइट मैंने यहाँ पर पहले से लगा रखी थी। सबसे पहले ये लिंक आपको मिलेगा, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो साथियों आपको पीटीटी का डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। यहाँ पर पीटीटी पीटीटी टू ईयर का जो कोर्स है वो आपको यहाँ पर दिख जाएगा। इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको एक लिंक दिखाई देगा कि प्रिंट अलॉटमेंट लेटर। यानी जब तक आपका यहाँ पर प्रिंट अलॉटमेंट लेटर का लिंक नहीं आता है तो आपको क्या मानना है साथियों कि यहाँ पर आपकी जो कॉलेज है वो आपकी अलॉट अभी तक नहीं हुई है। और मैं आपको बता दूं जैसे ही आपकी अलॉटमेंट लिस्ट होगी तो यहाँ पर ये जो पांच लिंक आपको दिखाई दे रहे हैं इनके इन दोनों के बीच में शायद यहाँ पर आएगा या फिर यहाँ पर एक लिंक आएगा कि print allotment letter, print allotment letter ऐसा एक लिंक आएगा, उस पर आपको क्लिक करना है। ठीक है, तो इस पर आप क्लिक करोगे तो उसमें आपकी सामान्य जानकारी मांगी जाएगी और वो प्रक्रिया मैं आगे आपको बता दूंगा कि आप किस प्रकार से अपना अलॉटमेंट लेटर निकाल सकते हैं। लेकिन जैसे ही आपको कॉलेज चेंज हो जाती है तो आप कमेंट करके जरूर बता दीजिए। अभी तक मैं आपको बता दूं आपकी जो अलॉटमेंट लिस्ट है वो जारी नहीं की गई है, ना तो आपकी चौथी लिस्ट अभी तक जारी हुई है और ना ही आपका अभी अपवर्ड मूवमेंट का रिजल्ट है वो जारी हुआ है। तो जैसे ही होगा आपको वीडियो के माध्यम से सूचित कर दिया जाएगा। प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए।